Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और हमारी जो सीरीज चल रही है ग्रामेटिकल सेक्शन की, उसका आज आठवां भाग हम लेकर आए हैं। तो मैंने जितने भी इससे पहले पार्ट बनाए हैं 2011 से लिए थे, तो 2011 से 2017 तक हम पहुंच गए हैं। बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं कि सर कौन से सन का है, तो इसमें मैं आपको दिखा रहा हूं कि ये 2017 का है इस बार पेपर। देखते हैं आगे हम क्या है क्वेश्चन, पहले फिल इन द ब्लैंक्स है उनको समझ लेते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, माय ब्रदर इज इंजीनियर आया है और ए एन दा लगाना है। इंजीनियर में पहली ध्वनि क्या निकली है, ई निकली है, और ई ध्वनि किसकी है, स्वर ध्वनि है, यानी कि क्या आएगा इसमें, एन आएगा। तो पहले वाले ऑप्शन में आ जाएगा एन आ जाएगा, ठीक है। अगला वाला है डिड यू बाय, और उसके बाद खालिस्तान है शुगर फ्रॉम द शॉप। देखिए अगर आप ग्रामर पर ध्यान दें तो ग्रामर इसकी क्या बोलती है समय की, कि अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, आप देख रहे हैं इंट्रोगेटिव है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है जिसका आंसर यस नो में रहता है, तो आप उसमें एनी लगाते हैं। क्या लगाते हैं, एनी लगाते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आ, सामने वाले ने अगर ये प्रश्न पूछा है कि क्या आपने कुछ शक्कर खरीदी है दुकान से, और अगर वो ये मान के बैठा है कि आप उत्तर में हाँ ही बोलेंगे, यानी कि आप पॉजिटिव ही रिस्पॉन्स करेंगे, तो फिर एनी भी आता है। तो आप देख सकते हैं इसमें दोनों अप्लाई हो रहे हैं, एनी भी अप्लाई हो रहा है, सम भी अप्लाई हो रहा है। लेकिन आप सिंपली अगर आप देखें कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो फिर इसमें आप क्या लगा सकते हैं, उसमें आप एनी भी लगा सकते हैं। और मैंने सम क्यों आएगा मैंने आपको बता दिया है कि अगर सामने वाले ने प्रश्न पूछा है और उसको लगता है कि ये हाँ ही कहेगा, तो फिर आप उसमें पॉजिटिव सेंस आ गया है, और पॉजिटिव सेंस अगर आ गया है तो फिर आप उसमें क्या लगाएंगे, सम लगाएंगे। आप अपने रेफरेंसिव बुक को चेक करिएगा, गाइड जो इसमें क्या आंसर बता रही है, इसमें एनी भी सही रहेगा और सम भी सही रहेगा। आगे देखते हैं, आई डोंट लाइक और फिर खालिस्तान है ऑफ देम। देखिए नाइदर जो होता है इसमें नाट जुड़ा हुआ होता है, नाइदर में नाट ऑलरेडी मौजूद रहता है और आइदर में नाट नहीं होता है, और हमें तो नाट दिया है, अब जब नाट दिया है तो डबल नाट क्यों आएगा, तो इसमें क्या आ जाएगा आइदर। देखिए इनको ईदर भी बोलते हैं, ईदर और नीदर और आइदर नाइदर दोनों बोलते हैं, दोनों प्रकार से इनका प्रोनाउंसिएशन हम कर सकते हैं। तो अब हमें जो सेंटेंस दिया है वो क्या है, आई डोंट लाइक, यानी कि नाट तो आ गया है, तो अब नाइदर तो आ नहीं सकते क्योंकि नाइदर में तो ऑलरेडी नाट है, तो हम क्या लिखेंगे इसमें, आइदर या ईदर। तो अर्थ क्या हो जाएगा, I don't like either of them या आइदर ऑफ देम, कि मैं इन दोनों में से किसी को पसंद नहीं करता हूं। अगला है यू खालिस्तान स्टॉप स्मोकिंग।
और ऑप्शन मिले मस्ट और शुड. देखिए तुम्हें धूम्रपान बंद कर देना चाहिए, एक सलाह है। तो देखिए सलाह के लिए शुड भी आता है, मस्ट भी आता है, लेकिन जोरदार सलाह के लिए क्या आता है, मस्ट। जब जब आप किसी को स्ट्रोंगली एडवाइस देते हो कि नहीं तुम्हें बंद करना ही चाहिए, तो फिर आप लगाएंगे मस्ट। तो इसमें हम क्या लिख देंगे, मस्ट लिख देंगे। अगला देखिए, अगला है वी आर गोइंग। देखिए we subject है, आर हेल्पिंग वर्ब है, गोइंग मेन वर्ब हो गई। अब वर्ब तो आ गई, यानी कि अब अगला जो वर्ब का रूप आएगा प्ले का, वो सीधा प्ले तो आ नहीं सकता। तो आप देखिए क्या है हमारे पास विकल्प में, प्लेइंग है, प्ले है और प्लेड है, ये तीनों तो वर्ब है। तो वर्ब के जस्ट बाद वर्ब नहीं आएगी, फिर आएगा इसमें टू प्ले। तो इसमें क्या आ जाएगा, टू प्ले आ जाएगा कि we are going to play a match today. और अगर वर्ब के सामने टू लग जाता है तो फिर वो वर्ब वर्ब नहीं रहती है, वो इन्फिनेटिव बन जाती है, जो वर्ब के अलावा एडवर्ब या एडजेक्टिव का कार्य करती है या नाउन का कार्य करती है। तो यहाँ पर टू प्ले आ जाएगा, we are going to play a match today, के हम आज एक मैच खेलने जा रहे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम do as directed. तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, Raju write can hand with either या इधर, इनको रीअरेंज करना है। तो क्या बन जाएगा, Raju can write with either hand, ये इस तरह से बनेगा। मैं इनके ऊपर क्रमांक लगा देता हूं। सबसे पहले Raju can write with either hand, कि राजू किसी भी हाथ से लिख सकता है, ये इसका बन गया। अब इसमें क्या है, सब्जेक्ट आती है, फिर हेल्पिंग वर्ब आती है, फिर मेन वर्ब आती है, फिर अदर वर्ड्स आते हैं। इन सब का आपको क्या है स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, तब जाके हम कर पाते हैं, या फिर अगर आपको अर्थ अच्छे से पता है तो आप कर पाओगे। आगे देखते हैं, he makes tea, passive voice में कन्वर्ट करना है। पैसिव वॉइस का नियम मैंने आपको बता दिया कि पहले तो आपको टेंस से पता होना चाहिए। ही मेक्स टी यानी कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है। और सबसे पहले हम पैसिव वॉइस में क्या लेते हैं, सबसे पहले लेते हैं हम ऑब्जेक्ट, तो हमने क्या लिया tea, present present indefinite tense है तो हम क्या ले लेंगे is, helping verb. Make, make का क्या हो जाएगा, मेड हो जाएगा। टी इज मेड बाय और ही क्या हो जाएगा, हिम। तो क्या बन गया, tea is made by him, ये बन गया इसका पैसिव वॉइस। आगे देखते हैं, he was very weak, he could not walk. देखिए वाज आया है यानी कि पास्ट टेंस का है, तो हमें ध्यान रखना है सिर्फ इतना कि इसमें टेंस जो है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। तो हमें क्या बनाना है इसको, इसको रिराइट करना है यूजिंग टू टू से, यानी कि हमें एडवर्ब टू टू का प्रयोग करना है। और ये जो दूसरे वाले सेंटेंस में जो नॉट दिया है, could not दिया है, इनको हटाना है। तो देखो कैसे बनाते हैं, हम बनाएंगे he was too weak और फिर क्या जाएगा लास्ट में? टू वॉक तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्या बना है? He was too weak to walk बस हमें टेंस का ध्यान रखना है। इज़ आता तो हम ही इज़ कहते अब इसमें ही वाज है तो हम ही वाज लेंगे। तो he was too weak to walk कि वो चलने के लिए बहुत ज़्यादा ही कमज़ोर था। आगे देखते हैं। अगला है as soon as he close his eyes the telephone rang कि जैसे उसने आँखें बंद करी फ़ोन बज उठा। एज सुन एज से दिया हुआ है, लेकिन आपको बदलना है नो सुनर से। नो सुनर देन से बदलना है। देखिए कैसे बदलेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे नो सुनर नो सुनर हो जाएगा। अब हम टेंस पर ध्यान देंगे। क्लोज्ड आया है, यानी कि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है तो इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? डिड. तो नो सुनर डिड ही, अब क्लोज्ड नहीं कहेंगे, हम कहेंगे close. No sooner did he close his eyes, उसके बाद लगाएँगे देन, और दूसरा जो पार्ट हमारे सेंटेंस का है वो वैसे का वैसे जाएगा, द टेलीफोन रिंग. जो भी परिवर्तन करना होता है पहले पार्ट में ही हम करते हैं, एज सुन एज वाले हिस्से में ही करते हैं। As soon as he close his eye, इसमें हम परिवर्तन करेंगे तो क्या हो जाएगा? No sooner did he close his eyes, उसके बाद हम लगाएँगे देन, और फिर पूरा सेकंड पार्ट आ जाएगा द टेलीफोन रिंग. आगे देखते हैं, ही जम्प्स खालिस्तान है फ्रॉग डज। देखिए ऑप्शन में हमें मिले हैं एज और एज if, कि वो ऐसे कूदता है जैसे मानो कोई वो मेंढक हो। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, अनरियल कंडीशन की बात कर रहे हैं। अनरियल कंडीशन ये है कि वो जो आदमी है वो कोई मेंढक तो है नहीं, लेकिन वो कूदता ऐसा है जैसे कि कोई मेंढक कूदता है। तो अनरियल कंडीशन के लिए हम यूज करते हैं एज if, इसका मतलब होता है मानो। तो आप इसमें क्या लगा देंगे, एज if. ठीक है, ध्यान रखें अनरियल कंडीशन के लिए, इमेजिनरी कंडीशन के लिए हम एज if का प्रयोग करते हैं। अगला है दे वर प्लेइंग फुटबॉल। अब ये दे रखा है अभी पास्ट कंटिन्यूअस में, लेकिन आपको बदलना है सिंपल प्रेजेंट टेंस में। तो क्या करेंगे हम, हम कह देंगे they play football. Simple present tense में हम जानते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अब यहाँ प्लूरल है हमारा सब्जेक्ट है, इसलिए हम वर्ब में एस एस भी नहीं लगाएँगे, तो दे प्ले फुटबॉल। तो ये हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस में उसको बदल दिया। अब इनके आंसर मैंने लास्ट में दिए हैं, ये आप देख लें। ये मैंने बढ़िया से इसमें लिख दिए हैं, आप इनको राइट डाउन कर सकते हैं। और इसी तरह आगे की सीरीज के लिए हमारे साथ बने रहें। और डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे होंगे कि हमारे चैनल पर ज्वाइन का ऑप्शन भी आया है, तो जो भी हमारे चैनल की मेंबरशिप लेना चाहे वो ले सकता है। तो उनके फिर जो क्वेश्चन है, उनकी जो डिमांड है वो हम जल्दी पूरी करेंगे। जैसे कुछ विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर हमें नोट मेकिंग चाहिए, कोई कह रहा है कि सर हमें अनसीन पैसेज उस साल साल का चाहिए, तो फिर हम डिमांड उनकी पूरी कर सकते हैं जिन्होंने मेंबरशिप ले रखी है। तो हम आपसे ये बात कहना चाहते हैं कि जो भी मेंबरशिप लेना चाहता है वो ले सकता है। Thanks for watching this video.